हूँ और मैं भी आपकी तरह उतना ही उत्षुक हूँ हम सभी का ये उत्षा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सड़कों पर भी पूरी तरह नगर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सड़क पर उतर आई हो इस प्यार इस आशिरवात के लिए मैं आप सभी का रगय सा आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिये सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदि बेन पटेल यहां के लोकप्रिय मुख मंत्री योगी आदित्यनाच जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी जोतिरादित्य जी अस्वीदी वैश्णव जी बिके सी जी उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सियम केश्व प्रसाद मौर्य जी ब्रिजेश पाठक जी यूपी सरकार के अन्य मंत्री गण सभी साउसद और विदाईग्ण और विशाल संख्य में आए मेरे परिवार जनों देश के इतिहास में तीस दिसंबर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभाच अंद्र बोज ने अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था आजादी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजादी के अम्रित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान को अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहां पंदरा हजार करोड रुपे से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को बेश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे कोरोणा जैसी वैस्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावासियों के अथक परिश्रम का परणाम है मैं सभी अयोध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा हमारी विरासत हमें प्रेरा देती हैं हमें सही मार्ग दिखाती है इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्मसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है एक समय था जब यहीं आयोध्या में राम लला टेंट में बिराजमान थे आज पक्का घर सिरफ राम लला कोई नहीं बलकि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है आज भारत अपने तिर्थों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश चाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनात धाम के पुनन निर्मार के साथ ही बेश में तीस हजार से जादा पंचय भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिपकेदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बने है आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुँचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकिया भी बनवाई है हम चान, सूरज और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहे है तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे है आज के भारत का मिजाज यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार जोनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यू तिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीज बताते हैं कि महान अलद्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी समरुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में बिज्ञान और बैराग्य तो थाई उसका बैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक ताग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों के संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारो करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटबात बन रहे हैं आज अयोध्या में नए फ्लायोवर बन रहे हैं नए पूल बन रहे हैं अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी याता-यात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेल्वेस टेशन का लोकारपन करने का सवभाग है मुझे खुसी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्ची वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्ची वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्ची वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुम्रे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमी कीजी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमी की द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमी की इंट्रनेशनल एरपोर्ट अयोध्यादाम हमें दिव्य भव्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी छमता हर साल दस लाग आत्रियों को सेवा करने की छमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरव का काम भी पुरा हो जाएगा तो महर्ति वालमी की इंट्रनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग आत्रियों आजा सकेंगे अभी अयोध्यादाम रेलवेज स्टेशन पर हर रोज 10-15 जार लोगों को उनकी सेवा करने की छमता है स्टेशन का पूरा विकाथ होने के बाद